उन बच्चियों से मिलने के बजाय मोदी जी रास्ता बदलकर भाग गए। जो व्यक्ति अपनी पत्नी के साथ अपने साथ नहीं रख पाया, पहला नंबर तो वही हुआ कि भाई अपनी उनकी बीवी इनके साथ क्यों नहीं रही, तो महिला विरोधी कौन हुआ? एक बच्ची के साथ आईटी बीएचयू की बच्ची, जिसके साथ तीन भाजपा के आईटी सेल के इनके नेताओं ने मतलब सामूहिक दुष्कर्म किया। ये अब चुनाव आ गया, अब चुनाव में जब डर सताने लगा तो मोदी जी नारी अभिनंदन और वंदन कर रहे हैं और मैदान छोड़ के और भाग्य रास्ता बदल दिए। इससे क्या इस, ये Nari Vandan अभिनंदन है? देखिए, एक पहली बात तो जितनी भी चीज़ें हैं हमारे सांसद और मोदी जी के द्वारा आती हैं, उसमें कोई किसी बात में सत्यता नहीं होती। आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं, पूरा देश जानता है कि महिला विरोधी कौन है। जो व्यक्ति अपनी पत्नी के साथ अपने साथ नहीं रख पाया, पहला नंबर तो वही हुआ कि भाई अपनी उनकी बीवी इनके साथ क्यों नहीं रही, तो महिला विरोधी कौन हुआ? शादी रख रहते हुए भी आपने अपनी बीवी को अपने साथ नहीं रखा, तो महिला विरोधी कौन हुआ? शादी नहीं हुई होती तो अलग बात है, आप शादीशुदा हैं और अपनी पत्नी को अपने त्याग दिया, पहला ये हुआ जो कोई अपनी पत्नी को, अर्धांगिनी को अपने साथ नहीं रख पाया, जो हमारे सनातन धर्म में होता है। दूसरा, बनारस में जहाँ के आप सांसद हैं, यहाँ पर लगातार बीएचयू में, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में बीएच बच्चियों के साथ हमेशा अमानवीय कृत्य हुआ। आप देख सकते हैं, एक बच्ची के साथ आईटी बीएचयू की बच्ची, जिसके साथ तीन भाजपा के आईटी सेल के इनके नेताओं ने मतलब सामूहिक दुष्कर्म किया, वीडियोस बनाए और उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। साधारण धारा मुकदमा लिखकर जब वो भी वहाँ के बच्चों ने सड़क पर उतरकर प्रोटेस्ट किया, कई दिन तक प्रोटेस्ट हुआ, उसके बाद उसे मुकदमे लिखे गए और साधारण उनको धाराओं में उनको जेल भेजा गया। कोई उनके ऊपर न उनका घर गिराया गया, न उनका बुलडोज किया, ताकि उनको कोई एक ऐसी सीख मिले कि हम दोबारा ऐसा कुछ नहीं कर सकते, कभी जीवन में कुछ सोच न सके, डर जाएं लोग। जैसा योगी जी कहते हैं, इनके जो शिष्य हैं, मोदी जी के जो शिष्य हैं, वो बोलते हैं जो कि हम जो है मतलब लोगों को हमारा नाम लेते हैं तो कानून व्यवस्था वहाँ स्थापित हो जाती है। कुछ नहीं हुआ, उनको जेल भेज दिया गया, वो प्रचार किए मध्य प्रदेश में जाकर, उसके बाद आए तो उनको केवल पुलिस के हैंडओवर कर दिया गया और जेल में आराम से जेल में काट के शायद निकल गए, क्या है मुझे नहीं मालूम, पर कोई कार्रवाई ऐसी नहीं हुई जिससे कि एक, एक मिसाल बने। उसके पहले चलिए आप बनारस में, यहाँ जो मैंने सुना कि शायद वो महिला वंदन कार्यक्रम के इंचार्ज बनकर आए थे, पूर्व वीसी बीएचयू के गिरीश चंद्र त्रिपाठी नाम था उनका, उनके समय में महिला बच्चियों के साथ क्या अमानवीय कृत्य किया गया था।
वो बच्चियाँ सड़क पर बैठी, धरना दी, उनको बीएचयू हॉस्टल के अंदर महिला छात्रावास को लॉक कर दिया गया, बंद कर दिया गया था, याद होगा।
हम्म हम्म।
वो बच्चियाँ सड़क पर सोई, घाटों पर सोई, वो नौजवान जवान बच्चियाँ जो ग्रेजुएशन और हाई ग्रेजुएशन की बच्चियाँ, और उस पर कहीं भी कोई मानवता किसी ने नहीं दिखाया भाजपा के नेताओं ने, और वो सड़क पर सोई, सड़क पर धरना प्रदर्शन कई दिन चला। संयोग देखिए, उस दौरान मोदी जी और योगी जी बनारस आए भी थे, उन बच्चियों का हालचाल नहीं लिया, उसमें Nari Vandan अभिनंदन नहीं किया, और एसपीजी ने रास्ता इनका चेंज करा दिया, रास्ता बदलवा दिया। उन बच्चियों से मिलने के बजाय मोदी जी रास्ता बदलकर भाग गए, रास्ता बदलकर भाग गए, महिलाओं से नहीं मिले, बच्चियों से नहीं मिले, उस जो बच्चियां सड़क पर सोई थी, आंदोलन कर रही थी, उनसे नहीं मिले, उसमें नारी का वंदन अभिनंदन उनको याद नहीं आया। आज उनको नारियों का अभिनंदन और वंदन, अब मातृ शक्ति उनको ताकत दिख रही है। अब उस दौरान वो बच्चियां किसकी बच्चियां थी, वो किसके बच्चे थे? हमारे बच्चे थे, हमारे देश के बच्चे थे, हमारे राष्ट्र देश, हमारे कल की वो भविष्य हैं, जो वो टॉपर हैं, बीएचयू के स्टूडेंट थे सब बच्चियां, केवल बच्चियां थीं, और वही इनका वीसी उनको अपने हॉस्टल्स के अंदर नहीं जाने दिया और उनको सड़क पर सोने में मजबूर किया। हम लोगों ने उसमें जो हो सकता था, हमारे एनएसयूआई के लोगों ने जो भी हो सकता था, वहाँ के हमारे प्रोफेसर्स ने, टीचर्स ने उनकी मदद की। तो ये अब चुनाव आ गया, अब चुनाव में जब डर सताने लगा तो मोदी जी नारी अभिनंदन और वंदन कर रहे हैं, और ऐसी अपने अपनी पत्नी को अपने साथ नहीं रख पाए। यहाँ बनारस के अंदर आपके जहाँ आपका संसदीय क्षेत्र और संयोग से आप थे और मैदान छोड़ के और भाग्य रास्ता बदल दिए, इससे क्या इस, ये Nari Vandan अभिनंदन है या कायरता है?
ये इन्होंने मंच से ये भी कहा कि मुलायम सिंह के उस स्टेटमेंट का भी जिक्र किया जिसमें एक बार उन्होंने कहा था कि लड़के हैं गलतियां हो जाया करती हैं, और इन्होंने दावा किया कि अब सपा के लड़के गलतियां करके देखें योगी की सरकार।
देखिए, मैंने कहा ना कि पहले मोदी जी ने जो किया बच्चियों के साथ, उसमें देखे ना अपने लोग उन उस पर क्या कार्रवाई किया। अब लड़कों की बात और बाकी बच्चों की बात, बाकी लोगों की बात छोड़ दीजिए आप, सपा के लोग और बसपा, हाँ, कांग्रेस की बात छोड़ दीजिए। आपके संसद रहते यहाँ पे बच्चियों के साथ जो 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 कुकृत्य हुआ, जो उनके साथ अपमानजनक, जो उनके साथ व्यवहार, उस पर क्या किया आपने? उसके बाद भी गिरीश त्रिपाठी को महिमा मंडित किया गया, बीएचयू से वीसी हटने के बाद भी उनके हायर पोस्ट दी गई, दी गई या नहीं दी गई? आपने उस बच्चियों को अपमानित करने वाले, उन बच्चियों के साथ पूरी तरीके से अमानवीकृत करने वाले व्यक्ति को आपने हायर हायर ऊंची जगह पर जाके बैठाया। ये महिला, ये बच्चियों का अपमान हुआ या मान हुआ? ये आप देखो ना, अपने ही राज में आप कुछ नहीं कर, दूसरे की बात छोड़ दो। योगी जी योगी जी ने क्यों नहीं उन, उन जो बच्चियों के साथ रेप किया तीनों भाजपा के नेता, योगी जी ने क्यों नहीं उनका घर गिरवाया? मेरा प्रश्न है, इसका जवाब दीजिए। प्रश्न पूछिए उनसे ये बात, क्यों नहीं उनका घर गिरवाया गया? केवल विपक्ष के लिए आप बुलडोजर चलवाते हो, विपक्ष के ऊपर कार्रवाई करने के लिए दिखाते हो। अपने भाजपा के नेताओं ने जिन्होंने सामूहिक बलात्कार किया, वीडियो बनाया बच्ची, टॉपर बच्ची का, उसका आपने कोई कार्रवाई नहीं की। ये ये दर्शाता है कि आप पूरी तरीके से उनसे मिले हो और आप पूरी तरीके से अपने लोगों को बचाने का काम करते हो। बनारस की जनता सब समझ चुकी है। अब लोग बोल रहे हैं ना कि निकल जा, आखिरी बार हो।
लेकिन काफ़ी भीड़ बता रहे हैं कि हुई है।
भीड़ फ्लॉप थी, पूरी फ्लॉप थी, पूरे कार्यक्रम फ्लॉप थे इनके। और देखिए, एक जुटाई हुई भीड़, एक बुलाई हुई भीड़ और स्वतः खुद से आना, दोनों में अंतर है। पूरी गाड़ियों को, बसों को लगा लगा के, पैसे बांट बांट के लोगों को लाया गया, मैं समझता हूं, और उसके बाद भी भीड़ नहीं जुटी। ये क्या है?
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।